हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे, घर पे होंगे, सेफ होंगे और आपकी जो स्टडी है वो भी काफ़ी अच्छी चलेगी। दोस्तों, कोविड नाइन्टीन और NEET एग्ज़ाम, इन दोनों में काफ़ी सिमिलरिटी मिल रही है। कोविड नाइन्टीन के हर दिन पेशेंट बढ़ रहे हैं, तो वहीं NEET एग्जाम को पोस्टपोन करने की हर दिन मांग बढ़ रही है। कुछ एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, आप सभी को पता है आज है नाइन्थ ऑफ सितंबर और आज होना है फाइनल फैसला सुप्रीम कोर्ट में कि क्या इस बार बच्चों को जीत मिलेगी या फिर एक बार फिर से एनटीए एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने वाली याचिका पर सफल होगा। तो कुछ एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, उससे पहले देखते हैं कोविड अपडेट। आपको बता दें कि प्रीवियस ट्वेंटी फोर आवर्स में नियर अबाउट 99,000 पेशेंट कोविड नाइन्टीन के बढ़े हैं। यूपी से लेकर महाराष्ट्र तक, आंध्रा से लेकर तमिलनाडु तक, हर जगह नंबर ऑफ पेशेंट की संख्या बढ़ती ही जा रही है। तो ये तो हुई कोविड के अपडेट। अब बात करें तो इंपॉर्टेंट अपडेट जो जो है, कल जो है एक बार फिर से इलेवन न्यू पिटिशन फाइल की गई सुप्रीम कोर्ट में NEET एग्जाम को पोस्टपोन करने। दोस्तों आपको पता है कि एग्जाम आपका ठीक चार दिन के बाद है, लेकिन फिर भी लोग मान नहीं रहे हैं या वो फोकस नहीं कर पा रहे हैं। ये चीज़ें कहना काफ़ी जो है जल्दबाजी होगी, लेकिन ये अपडेट है तो आप सभी जान लीजिए, आप अपनी पढ़ाई डिस्टर्ब ना करें, लेकिन इन सब अपडेट्स को एक बार देख सकते हैं। अब दोस्तों ये अपडेट हुई कि इलेवन न्यू जो पिटिशन फाइल हुई है और आज होना है सुनवाई। जी हाँ, आज सुनवाई होनी सुप्रीम कोर्ट में NEET एग्जाम के पोस्टपोनमेंट को लेकर। वैसे उम्मीदें तो काफ़ी कम दिख रही हैं, बिकॉज आप सभी को पता है कि कोर्ट से लेकर सरकार कोई भी स्टूडेंट्स के फेवर में नहीं है, तो उम्मीद यही है कि शायद इस बार भी पोस्टपोन ना हो, लेकिन क्योंकि उम्मीद पर दुनिया टिकी हुई होती है, हम सभी चाहेंगे कि एग्जाम पोस्टपोन हो जाए उन बच्चों के लिए जो बच्चे फ्लड में हैं, या कुछ ऐसा करें कि जिससे किसी बच्चे को प्रॉब्लम ना हो और एग्ज़ाम भी कंडक्ट हो जाए। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी स्टडी करते रहें और बेस्ट दें NEET एग्जाम में, ताकि आपका एम बी बी एस सिक्योर हो सके और देश के फ्यूचर बन के आप बेहतर कर सकें। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।